नमस्कार आप नियूस देख रहे हैं आपके साथ मैं उलक्ष शर्मा भारत और श्रिलंका के बीच वंडे और T20 सीरीज के लिए टीम का एलान हो चुका है वंडे टीम में जादा फेर बदल तो नहीं हुए लेकिन एक बड़ा फेर बदल हुआ हार्दिक पांडिया को लेके चाहे वो T20 हो चाहे वो वंडे हो T20 टीम की कमान अब उनके हातों में चली गई है रोहित शर्मा को T20 टीम में शामिल नहीं किया गया है या कहें कि वो अभी शायद अपनी इंजरी की वज़े से पूरी तरीके से वो कहते हैं कि रिकवर नहीं हुए उबरे नहीं है वहीं विराट कोली भी T20 टीम में नहीं है हादिक पांडिया को T20 टीम की कप्तानी मिली है सूर्य कुमार यादव यानि सूर्या भाव अब इस टीम के T20 टीम के वाइस कैप्टेन होंगे वहीं अगर वनडे टीम की बात करें तो रोहिच चर्मा विराट कूली जैसे खिलाडी टीम में आ गये है या लगातार खेल रहे है क्योंकि बंगलादेश के खिलाव भी खेले थे रोहिच शर्मा इंजरी के बाद टीम में आ रहे हैं कप्तान की भूमी का निबाएंगे लेकिन यहां भी एक पेच और फस गया है आप पेच कहें कि जो पहले टीम के वाइस कैप्टेन थे केल राहूल उनका डिमोशन हुआ है और उनकी जगे हार्दिक पांडिया को वाइस कै इसकी वज़े से चैन करताओं को यह फैसला लेना पड़ा क्योंकि अगर शिखरदवन का प्रदशन देखे बांगलदेश के खिलाव भी प्रदशन देखे तो एक बार भी धाई का आकड़ा यानि दस से जादा रन कभी नहीं बना पाई उसका आकड़ा भी नहीं आप रहा वहीं इशान किशन शुबमन गिल जैसे खिलाडियों ने अपनी जो उनको मौके मिले उसको अच्छे तरीके से बुनाया और रनों की बरसात करी शुबमन गिल को भी मौका मिला है वंडे सीरीज के लिए इशान किशन भी है इस टीम में रिशाप मंत को दुबारा टीम से वंडे हो या T20 से बाहर कर दिया गया है लेकिन जो सबसे बड़ी घंटी है वो शिखर धवन के लिए बजी है क्योंकि पहले का जा रहा था कि शायद उनका 2023 वंडे वर्ल्ड कप खेलना कंफर्म है लेकिन अब जब उनको बाहर कर दिया गया है तो उनकी वापसी बे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे इसके लावा आपने न्यूज नेशन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से जल्द कर लीजिए बहुत बहुत शुक्रिया